वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। खुल जाएंगे किस्मत के दरवाजे, घर में यहाँ रख दें मोर पंख, होगा हर समस्या का समाधान। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चमत्कारी नुस्खे। सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके क्लिक कर लीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, जो लोग घर में मोर पंख रखते हैं उनके घर देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है। आइए जानते हैं इससे जुड़ी कुछ रोचक बातें। श्री कृष्ण मस्तक पर मोर पंख हमेशा धारण किए रहते हैं, इसी वजह से इसे पूजनीय और पवित्र माना जाता है। मोर पंख से दुर्भाग्य खत्म हो सकता है, सौभाग्य बढ़ोतरी होती है। vastu और ज्योतिष में मोर पंख के उपाय बताए गए हैं। अगर घर में सही तरीके से मोर पंख रखा जाए तो इससे शुभ फल प्राप्त होते हैं। पहला उपाय, अगर कोई जरूरी काम पूरा होते होते रुक जाए, बहुत समय से कोई काम अटका हुआ हो तो अपने बेडरूम की पूर्व दक्षिण दिशा में मोर पंख लगाएं। इससे रुके हुए काम पूरे होने के योग बनेंगे। साथ ही अगर कहीं आपका पैसा अटका हुआ है तो वो भी वापस आने के योग बन सकते हैं। दूसरा उपाय, घर या दुकान की दक्षिण पूर्व दिशा में मोर पंख रखने से घर की नकारात्मकता दूर होती है। तीसरा उपाय है, घर के मेन गेट पर तीन मोर पंख स्थापित करें। इन पंखों के नीचे भगवान श्री गणेश की फोटो या फिर छोटी सी प्रतिमा स्थापित करने से घर के सभी vastu dosh दूर होते हैं। चौथा उपाय, जो व्यक्ति अपने पास हमेशा मोर पंख रखता है उसके हर काम सफल हो जाते हैं। साथ ही अपने डायरी में मोर पंख रखना भी शुभ माना जाता है। पांचवा उपाय, किसी भी शुभ दिन मोर पंख लेकर घर में ऐसी जगह रखें जहां हर आने जाने वाले की नजर उस पर पड़े। इससे आपके घर किसी बुरी नजर का असर नहीं होगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ मोर पंख के उपाय। एक बार इनका लाभ जरूर उठाएं और हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। दोस्तों, जुड़े रहें chamatkari totke के साथ। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।